आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की वोटो कीचो बसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाऊ डाउनलोड नाउ In a experiment to determine the enthalpy of neutralization of sodium hydroxide with sulfuric acid ठीक 50 cm3 of 0.4 molar sodium hydroxide hydrated thermometrically with 0.25 molar sulfuric acid ठीक which of the following plots gives the correct representation तो अपने को बताना है कि यह जो graph plot किये गए है इन में से correct कौन सा है अपन क्या कर रहे हैं देखो अपन 0.50 sorry 50 cm3 का volume है ठीक 0.4 molar sodium hydroxide titration कर रहे है 0.25 molar sulfuric acid में तो mille equivalent of S2SO4 needed needed for 20 20 Meq of NaOH equal to 20 ठीक क्यों देखो यहाँ पे अगर अपन लोग इसका क्या निकाले sodium hydroxide का mille equivalent तो 50 into 0.4 तो यह किसके equal आ जाएगा यह आ जाएगा 20 के equal done और अपने को क्या बोला गया है कि 0.25 molar अगर अपन लोग sulfuric acid का use करते है तो अगर अपने को S2SO4 कितना need होना चाहिए 20 mille equivalent NaOH के लिए 20 Meq done तो यहाँ से answer आ जाएगा thus volume volume of S2SO4 needed needed equal to VML अपनने माल लिया तो यहाँ से answer क्या आ जाएगा V into 0.25 into 2 equal to 20 तो V का value आ जाएगा अपना solve करने से V equal to आ जाएगा 40 ml and also also temperature increase increases during neutralization neutralization and becomes and becomes constant after neutralization becomes constant after after neutralization ठीक, neutralization तो अपना answer क्या आ जाएगा अपना answer यहाँ पे देखो B हो जाएगा, यह देखो 30 और 50 के बीच में अपने को H2SO4 का volume दिया गया है जो कि 40 के आसपास है तो अपने volume कितना निकाला 40 यह रहा अपना volume 40 अपने निकाला है तो अपना answer क्या होगा यह होगा, और उसके बाद क्या हो जाएगा उसके बाद यहाँ neutral position होगा इसके बाद यह constant हो जाएगा तो straight line आएगी, ठीक तो अपना answer यह सही होगा, यह गलत हो गया क्योंकि यहाँ पे 10 दिया गया है volume, यहाँ पे 30 और 20 दिया गया है और यहाँ पे volume क्या दिया गया है 30 दिया गया है, तो यह सब गलत है देखो, अपन ने क्या किया अपन ने कितने milli equivalent क्या मिला रहे है क्या sodium hydroxide ठीक, sodium hydroxide अपन मिला रहे है कितना 20 milli equivalent ठीक, 20 milli equivalent मिला रहे है तो 20 milli equivalent के लिए अपने को कितने volume की जरूरत है 20, और अपने माल लिया 0.25 molar sulfuric acid जो titration के लिए use हो रहा है, उसका V volume लगता है, ठीक, sulfuric acid, S2SO4 का, ठीक, S2SO4 का अपन माल लिया कि V volume लगता है, तो S2SO4 का जब हम लोग mili equivalent लिख देंगे, तो ये क्या हो जाएगा, ये 20 के equal होना चाहिए, तो V into 0.25 into 2, 2 क्योंकि S2SO4 जो होता है, उसके दो ends होते हैं, तो into 2 कर दिया, ठीक, normalty क्योंकि लिखना पड़ता है, और यहाँ पे वल answer equal to 20 कर देंगे, तो अपना answer क्या आजाएगा, अपना answer आजाएगा, 40, volume 40 होना चाहिए, S2SO4 का, डन. क्लासिक स्ट्वेल से लेके, NEED IIT जेही, Means और Advanced के लेवल तक, 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा, आज जी डाउनलोट करें डाउटने टाप, या वाच्साप कीजिए अपने डाउट्स, 8444 सुपर.